अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the Students Platform. Viewers, आज हम पढ़ेंगे PSY 101 introductiontopsychology के लेसन नंबर 12 को। इससे पहले कि अपना लेसन स्टार्ट करें, जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। आइए आपको लिए चलते हैं अपने लेसन की जानिब। नर्वस सिस्टम को हम देखेंगे। सेंट्रल नर्वस सिस्टम CNS और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम PNS। MCQs purpose से इसको याद रखिएगा, इसकी डिटेल हम इसी लेसन में आगे चल के डिस्कस करेंगे। बायोलॉजिकल बेसिस ऑफ बिहेवियर, दो तरह की चीज़ें, दो चीज़ें शामिल हैं इसके अंदर, नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन ग्लैंड्स। नर्वस सिस्टम क्या है? एक ऐसा सिस्टम जो दिमाग के तमाम फंक्शंस को कंट्रोल करता है। ये सिस्टम दिमाग के जिस्म के दूसरे हिस्सों के साथ कनेक्शंस में भी मदद देता है। Some interesting facts about the nervous system. Nervous system billions specialized cell पर मुश्तमिल होता है जिन्हें न्यूरॉन्स कहते हैं। नर्व इम्पल्स एक ऐसा इलेक्ट्रिकल सिग्नल है जो कि 400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से एक नर्व से दूसरे नर्व तक ट्रेवल करता है। एक नर्व से दूसरे नर्व तक जो है ना, ये एमसीक्यूज पर्पस से याद रखिएगा कि 400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से नर्व इम्पल्स ट्रेवल करता है। ब्रेन सेल दोबारा ग्रो नहीं करते, एक दफ़ा डेड हो, हो जाएं तो इनकी जगह कोई और सेल नहीं ले सकता। ब्रेन हैज़ टू पार्ट्स और हेमिस्फेयर्स। राइट हेमिस्फेयर जो है वो लेफ्ट पार्ट ऑफ बॉडी को कंट्रोल करता है और लेफ्ट हेमिस्फेयर जो है वो राइट पार्ट ऑफ बॉडी को कंट्रोल करता है। न्यूरॉन क्या है? अ नर्वस सिस्टम सेल जो कि मेन फंक्शन जो है ना, इकाई जो है नर्व सिस्टम की, नर्वस सिस्टम की, वो न्यूरॉन है। इसकी शक्ल आपके सामने, इसकी साख्त आपके सामने है। सबसे बीच में तो न्यूक्लियस है, इसकी जो मेन बॉडी है उसके अंदर, उसको इर्द गिर्द साइटोप्लाज्म है जिसके अंदर दूसरे पार्ट्स के मौजूद हैं सेल के। ऊपर जो शीट है, इसके शीट है जो, उसको जोमा कहते हैं, सोमा। सोमा के ऊपर टेंटिकल्स हैं बने हुए जिनको डेंड्राइट्स कहते हैं। ये जो हैं रिसेप्शन का काम करते हैं, दूसरे न्यूरॉन से सिग्नल्स को रिसीव करते हैं और ये इसके अंदर जाती है साइटोप्लाज्म में। साइटोप्लाज्म से ये एक्सोन के थ्रू, ये जो आपको लाइन नज़र आ रही है एक्सोन, इसके थ्रू होती हुई ये टर्मिनल बॉडीज़ तक जाती है। टर्मिनल बटन्स भी कहते हैं इसको। टर्मिनल बटन्स जो हैं ये क्या करते हैं, इनके अंदर से वो सिग्नल खारिज होता है, यानी कि ये ट्रांसमिशन का काम करते हैं। ये सिग्नल आगे फिर दोबारा डेंड्राइट्स जो है रिसीव करते हैं। जिस तरह इसके जो ऊपर डेंड्राइट्स हैं ना, ये रिसीव कर, यहाँ से ये रिसीव करते हैं, इसी तरह एक्सोन से, टर्मिनल बटन से ये सिग्नल एक्सक्रीट करते हैं, ट्रांसमिट होते हैं और आगे इसके एक और न्यूरॉन होता है जो कि जिन, जिसके जो डेंड्राइट्स हैं आगे मौजूद होते हैं, वो फिर इस सिग्नल को रिसीव करते हैं। ये सारा अमल कैसे होता है हम देखते हैं। कनेक्शन बिटवीन नर्व सेल्स, इनके दरमियान कनेक्शन कैसे होता है। पहली चीज़ है साइनेप्स।
Gap between two nerve cells neurons is called synapse. Synaptic transmission क्या है? वो अमल जिसमें इन्फो एक नर्व से दूसरे नर्व तक साइनेप्स के से होती हुई ट्रांसफ़र होती है। न्यूरो न्यूरोट्रांसमीटर्स न्यूरॉन्स के दरमियान एक गैप साइनेप्स होता है, इसमें केमिकल पाया जाता है जो इन्फो को एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक ले जाता है, इसे न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं और ये बहुत सही इकसाम के होते हैं। The chemical message, excitatory message, जिस मैसेज को आगे ट्रांसमिट करना हो सोमा उसे आगे एक्सोन की तरफ भेज देता है। और दूसरा है इनहिबिटरी मैसेज, जिस मैसेज को ट्रांसमिट ना करना हो सोमा जो है उसे वहीं रोक लो, रोक लेता है। सोमा आपको दिखा दूं एक दफ़ा क्या चीज़ है, ये सोमा है। मेन बॉडी जो है न्यूक्लियस के इर्द गिर्द साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म के इर्द गिर्द जो शीथ है वो सोमा कहलाती है, जो मेम्ब्रेन है इसके इर्द गिर्द। आगे है major varieties of neurons, sensory neuron, motor neuron, interneuron. Sensory neuron जो क्या काम है, इनको एफेरेंट भी कहते हैं, carry message toward the central nervous system. Motor neuron जो हैं इफेरेंट इनको कहते हैं, ये carry message away from central nervous system toward muscles and glands. Interneurons ये मैसेज को सेंसरी न्यूरॉन से मोटर न्यूरॉन के दरमियान लेके जाते हैं, मोटर न्यूरॉन से सेंसरी की तरफ लेके जाते हैं। आगे है main parts of nervous system. दो तरह के हैं, हमने ऊपर बिल्कुल स्टार्ट में मैंने आपको बताया था कि हम इनकी डिटेल आगे पढ़ेंगे, पेरिफेरल Nervous System और central nervous system. Peripheral nervous system जो है इसके अंदर Nervous System के तमाम पार्ट्स शामिल हैं, तमाम हिस्से शामिल हैं सिवाय ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के। It include somatic division, somatic nervous system S N S और automatic division, automatic nervous system A N S. Somatic division control the voluntary movements. जिस तरह मैंने ग्लास उठाया पानी पीने के लिए, ये एक वॉलेंट्री मूवमेंट है। और ऑटोमेटिक डिवीजन जो है ये इनवॉलेंट्री मूवमेंट, पलक का झपकना, ये इनवॉलेंट्री मूवमेंट है। आगे है central nervous system. Central nervous system जो है ये दो चीज़ों पर मुश्तमिल होता है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड पर। और ब्रेन जो आगे तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन। ब्रेन क्या है कि centre of nervous system, vital organ that is responsible for the functioning of seeing, hearing, smelling, tasting, thinking, feeling, remembering, speaking, dreaming, information processing and a lot more. यानी ये सारी चीज़ें जो है हमारा ब्रेन ही करता है। Spinal cord is highlighted point को मैं पढ़ रहा हूँ। Spinal cord is an informational highway connecting the PNS to brain. Information travels to and from the brain by way of spinal cord.
Function of various structures of brain, इसके फंक्शन क्या है जी? Regulation of internal systems, reproduction, sensation, motion, adaptation to varying environmental demands, यानी कि एनवायरनमेंट के मुताबिक खुद को तब्दील करना। Brain structure, deeply grooved structure lies safely and securely in our skull. खोपड़ी के अंदर दिमाग मौजूद होता है। 1.3 टू 1.4 के जी, 3 पाउंड्स जो है इसका वेट होता है। पिंकिश, सामने से देखें, आउटसाइड से देखें ना, बाहर से देखें तो पिंकिश ग्रे कलर है इसका, सॉफ्ट, स्पॉन्जी और मोटल्ड होता है ये। Brain contains billions of nerve cells, neurons और trillions of support cells. Part of brain, forebrain, mid brain, hind brain. Fore brain के आगे पार्ट्स हैं, मिड ब्रेन के आगे पार्ट्स हैं मजीद, इनको आप रीड आउट कर लीजिए। हिंड ब्रेन या हाइंड ब्रेन जो आप इसको Easy लगे आप लोग पढ़ लें, इसके आगे तीन पार्ट्स हैं। Brain and cerebellum located under the limbic system, it has four parts which are located in all vertebrates, जो तमाम रीढ़ की हड्डी वाले जानवरों में मौजूद होते हैं। पहला है मेडुला, मेडुला ओब्लोंगेटा, ओ ओब्लोंगेटा भी कहते हैं इसको। Located at the top of spinal cord, क्योंकि मेडुला बहुत अहम फंक्शन कंट्रोल करता है जैसे respiration, heart beat, blood pressure, इसलिए अगर डैमेज हो जाए तो इंसान की मौत वाक़ हो सकती है। Contain three vital centers, cardio inhibitory centre heart rate को रेगुलेट करता है जो कि, vasomotor centre regulate diameter of blood pressure, जिन्हें blood, diameter of blood vessel जिसको ब्लड प्रेशर कहते हैं, और रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है ये रेगुलेट ब्रीथिंग, रेस्पिरेटरी सेंटर जो है। Pons, Latin word mean bridge, ये स्पेशल स्पाइनल कॉर्ड को ब्रेन के साथ और ब्रेन के मुख्तलिफ हिस्सों को एक दूसरे के साथ मिलाता है। ये सिग्नल्स को सेरिब्रल कॉर्टेक्स से सेरिबेलम तक ले जाता है। पोन्स के कुछ पार्ट्स ऐसे भी हैं जो इंसान की कॉन्शियसनेस और स्लीप को कंट्रोल करते हैं। नंबर थ्री है reticular formation. It start from middle of the brain and end in the mid brain. Hind brain brain से ये स्टार्ट होता है के दरमियान से और ख़त्म होता है मिड ब्रेन पे। It is a network of nerve cells. It keeps brain alert in sleep also. It is a damaged, if it damage seriously it cause coma. अगर ये डैमेज हो जाए तो कोमा कॉज होता है। वो कौन सा पार्ट है जो डैमेज हो जाए तो डेथ हो जाती है बंदे की, वो है मेडुला। नंबर फोर पे है थैलेमस।
Part of an egg shaped pair of egg shaped structures located at top of brain stem. It acts like brain sensory switchboard. इसके थ्रू ही मैसेजेस ट्रांसमिट और रिसीव होते हैं। ये सेंसरी न्यूरॉन से इन्फो लेकर दिमाग के हायर रीजन्स तक पहुंचाता है। इन रीजन्स में विजन हो गई, ऑडिशन हो गई, टेस्ट और टच वगैरह शामिल हैं। Cerebellum, Latin word means little brain, located behind the brain stem. It has 10% weight of brain. It has many neurons. It is responsible for maintaining posture and balance of body. अगर ये डैमेज हो जाए तो इंसान अपने जिस्म का बैलेंस खो देता है या जिस्म में जर्की मूवमेंट शुरू हो जाती हैं। इमोशनल ब्रेन, आगे लिम्बिक सिस्टम है। It also referred as emotional brain, limbic system जो है। At the border of brain stem and center, cerebral hemispheres, it is donut shaped system of neural structures जो कि इमोशन से fears, aggressions, hunger, sex, body temperature, blood sugar level और ब्लड प्रेशर से एसोसिएट होता है। Structures within limbic system, it is refer to emotional brain. Limbic system को इमोशनल ब्रेन भी कहते हैं। इसमें हिप्पोकैम्पस, एमिगडाला और हाइपोथैलेमस शामिल हैं। एमिगडाला क्या है? Two almond shaped neural clusters in the limbic system that are linked with emotions. They are related with aggression and fear. Hippocampus जो है मेमोरी और लर्निंग के साथ रिलेटेड होता है। हाइपोथैलेमस जो है स्मॉलेस्ट स्ट्रक्चर है ब्रेन का। एमसीक्यू पर्पज से याद रखिएगा, one of the smallest structure of brain. Hypo mean below. Thalamus composed of several nuclei, small bundles of neurons that regulate psychological, physiological processes involved in the motivated behavior. Hunger, th-, thirst हो गई, रेगुलेशन ऑफ बॉडी टेम्परेचर हो गया। ये बॉडी थर्मोस्टेट के तौर पर भी काम करता है, इमोशंस के साथ लिंक्ड है। आगे है homeostasis. Hypothalamus contains the body's internal equilibrium, looking for food when energy levels are low, causing constrictions of blood vessels when body temperature falls. Cerebellum जो है largest part of human brain है, with the higher brain functions जैसे थॉट्स और actions, occupies two by three of the brain total mass. दो सिमेट्रिकल हाफ्स पर मुश्तमिल होता है, जो हेमिस्फेयर्स पर मुश्तमिल होता है। सिमेट्रिकल मतलब कि अगर उसको वर्टिकली हाफ किया जाए ना सेंटर से, तो राइट और लेफ्ट साइड दोनों एक जैसी होती हैं। राइट है सेरिब्रल हेमिस्फेयर जो है कंट्रोल करता है लेफ्ट साइड को, और लेफ्ट जो है राइट साइड को कंट्रोल करता है।
Cerebral cortex, a Latin word means bark, covering, sheath. ये दिमाग की आउटर लेयर है। Cortex is composed of 30 billion nerve cells and 300 trillion synaptic connections. Thickness इसकी वन बाई टेन इंच है। सल्सी और जायरस, गायरस पढ़ लें या जायरस पढ़ लें। सेरेब्रल कॉर्टेक्स में दो तरह के ग्रूव्स होते हैं, सल्सी जो छोटे होते हैं उनको सल्सी और जो लार्ज ग्रूव्स होते हैं उनको जायरस पढ़ते हैं। आगे है grey matter. Cerebral cortex mostly consist of glia, glial cells, cell bodies, dendrites और interconnecting neurons. They give the cerebral cortex a greyish brown appearance, जिसे हम ग्रे मैटर के नाम से बुलाते हैं, ग्रे मैटर कहते हैं इसको। वाइट मैटर क्या है? सेरिब्रल कॉर्टेक्स से नीचे जो है मिलियन ऑफ एक्सोन जो है कनेक्ट होते हैं और ये लार्ज माइलिन जो है टिश्यूज बनते हैं, ओपेक वाइट अपीयरेंस बनती है, इसको वाइट मैटर कहते हैं। सेरिब्रल लोब जो हैं हमने पढ़ा है frontal lobe, parietal lobe, temporal lobe और ऑक्सीपिटल लोब। इनके बारे में हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि फ्रंटल लोब आप लोग खुद भी पढ़ेंगे ना, सिंपल इसकी कोई इनके अंदर कोई कंसेप्ट नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है, जस्ट इनकी रीडिंग करेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। आगे है क्रेनियम, जिसको स्कल भी कहते हैं, खोपड़ी भी कहते हैं। Brain is enclosed in cranium of skull और cranium consist of eight bones. Skull जो है, क्रेनियम जो है आठ बोन्स पर मुश्तमिल होती है। वन फ्रंटल, दो two parietal, two temporal, two occipital, one sphenoid bone and one ethmoid bone. चलें मैं ये लोब्स की जो चारों टाइप्स है इनकी मैं रीडिंग कर देता हूँ। फ्रंटल लोब क्या है? Associated with motor control and cognitive activities, reasoning, planning, decisions making, problem solving, movement and speech. Parietal lobe जो है इनकमिंग सेंसरी इंफॉर्मेशन जो है कंट्रोल करता है, ये परसेप्शन ऑफ स्टिमुलाई, रिकॉग्निशन, चीज़ों को समझना, परसीव करना। टेम्पोरल लोब जो है ये क्या करता है कि perception and recognition of auditory stimuli, memory, speech. Occipital lobe जो है associated with visual processing. Viewers ये था आपका P S Y four O, sorry आपका PSY 101 basic psychology का लेसन नंबर 12 था। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई होगी। लेसन थोड़ा सा लेंथी था, लेकिन मैंने पूरी कोशिश की है कि जितने ज़्यादा Short टाइम में कवर कर सकूँ कवर करूँ और मेन जो थीम है इसका आप तक पहुँचा सकूँ। जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेसन में। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।